हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं। तमाम वर्ग के महिला कर्मचारियों को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। चाहे आप आशा कार्यकर्ता हो, आंगनबाड़ी सेविका हो, आशा फैसिलिटेटर हो, वैक्सीन कुरियर हो, ममता दीदी हो, जीविका दीदी हो, तमाम सेविका सहायिका सहित जितने भी एएनएम और एनएचएम के कर्मचारी हैं उन सभी को लेकर बहुत बड़ी खबर है। सबसे पहले आपको बताते चले कि जब निर्वाचन आयोग के फैसले से आप लोगों ने समुचित अपने मुंह फेर लिए, आप लोगों ने कहा निर्वाचन आयोग को कि जब तक हम लोगों के मानदेय, एनपीएस, मेडिक्लेम पॉलिसी, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, सप्ताह में छुट्टी, राष्ट्रीय छुट्टी, ईपीएफओ, ईएसआई, अनुकंपा सहित ग्रेचुइटी और रिटायरमेंट सरकार नहीं देती है तब तक हम लोग कार्य बहिष्कार के साथ साथ तमाम जो चुनाव की प्रक्रिया है उसमें भी बाधा डालने का काम करेंगे। कहीं ना कहीं जो महिला कर्मचारी हैं वहां हम गांव-गांव घूम करके महिलाओं को कहीं ना कहीं कहेंगे कि आप लोग भी वोट नहीं दीजिए क्योंकि सरकार हम लोगों के साथ जो है प्रताड़ित कर रही है। तो तमाम चीज़ों को देने के बाद जो है इसी जो निर्वाचन आयोग है वो सदमे में आ गए और इस सदमे से लेकर के वो जो है, क्योंकि अभी जो है आचार संहिता लगने के बाद जो है प्रधानमंत्री की पास भी कोई पावर नहीं है, जिनको लेकर के वो जो है देश के महामहिम राष्ट्रपति के पास पहुंचे और वहां जाकर के उन्होंने अपनी सारी बातें बताई और जो महिला कर्मचारियों की मांग है उनको भी उन्होंने वहां पे रखने का काम किया। जिसके बाद राष्ट्रपति महोदय सक्रिय होकर के जो आपको बता दें कि जो परिवार कल्याण मंत्री हैं, इसके बाद जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, सभी से उन्होंने मुलाकात करने के बाद जो अहम जो पुष्टि की गई है। सबसे पहले खबर में आगे आप लोगों को बताएंगे कि जो विभागीय स्तर से आप लोगों के पत्र सौंपे गए थे, आप लोगों की जो मांग पत्र सौंपी गई थी, साथ ही आप लोगों के हितों में क्या कुछ प्रतिक्रिया आई है, तमाम जानकारी आज की इस खबर में आप लोगों को देने वाले हैं। क्योंकि तमाम महिला कर्मचारियों को लेकर के ये चुनावी दौरा या आदर्श आचार संहिता में भी जो आप लोगों के काम हो रहे हैं, तो इससे साफ चीज का पता चलता है कि सरकार सक्रिय है और सरकार चाहती है कि आप लोगों के हितों में ये ऐलान हो और आप लोगों के हितों में सरकार जो मंशाएं के साथ साथ काम कर रही है, इससे एक ही चीज की पता चलती है कि सरकार की मंशा है आप तमाम महिला कर्मचारियों को सभी प्रकार की सहूलियत देने को लेकर के। जिस प्रकार से सरकार ने आप लोगों को मेडिक्लेम पॉलिसी देने का काम किया, जिसके तहत आप लोगों को 5 लाख रुपए की जो इलाज की बात है वो हर साल आप लोगों को 5 लाख रुपए रिन्यूअल होंगे। उसके साथ ही आप तमाम महिला कर्मचारियों को लेकर के आगे से जो काम किया जा रहा है, आपको बता दें कि सबसे पहले रसोईया के लिए कहा गया है। साथ ही आप लोग के देश लेवल के जो बड़े-बड़े संगठन है उन्होंने इस बात को पारित किया है ताकि आप लोगों के हितों में जल्द से जल्द जो है ऐलान हो जाए। आपको बताना चाहेंगे तमाम महिला कर्मचारियों को खबर में थोड़ा सा गौर से सुनिएगा, क्योंकि नहीं सुनिएगा तो फिर समझ में नहीं आएगा और समझ में नहीं आएगा तो आप कमेंट में जाकर के फिर कुछ लिख दीजिएगा। उससे कहीं ना कहीं हम लोगों को डिमोटिवेशन होना पड़ता है कि हम आप लोगों के हितों में काम कर रहे हैं, आप लोग हमें कॉम्प्लीमेंट्स प्रेज देते, साथ ही आप लोगों ने ये जो असल जो बातें होती है वही हम आपको दिखाने का काम करते हैं और जो भी विभागीय स्तर से जानकारी आती है वही आप लोग के सामने रखने का काम करते हैं। तो आपको बता दें कि केंद्रीय ट्रेड यूनियन संघों इंटक, एटक, एनएचएम, C two A I U T U C T U C C A I C C T U L P F U T U C के आह्वान पर जो है आशा आंगनवाड़ी वर्कर्स और रसोईया की अखिल भारतीय हड़ताल के बाद जो है कहीं ना कहीं आप लोगों की जो मांग पत्र है वो प्रस्तुत किया गया निर्वाचन आयोग के सामने। निर्वाचन आयोग उस पत्र को लेकर के राष्ट्रपति भवन गए। राष्ट्रपति में जो आप लोगों के मांगे थे उसको उन्होंने स्टेप बाय स्टेप रखा, जिसके बाद राष्ट्रपति महोदया के बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ने भी आप लोगों के हितों में खड़ा होने का काम किया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कल भी एक बड़ा फैसला लिया है जो कि महिला कर्मचारियों को लेकर के है। आगे खबर में वो भी हम आपको बताएंगे। उससे पहले आपको बता दें कि रसोईया के संबंध में रीट संख्या में माननीय हाईकोर्ट ने जो है और सुप्रीम कोर्ट ने आप लोगों को लेकर के कहा था कि जितने भी महिला कर्मचारी हैं उन सभी को रसोईया तथा आशा और आंगनबाड़ी वर्कर को भी जो है मिनिमम वेटेज अप्रैल तक मिनिमम वेटेज एक्ट के आधार पर न्यूनतम वेतन दिया जाए, जो कि महिला कर्मचारियों की जरूरत है। साथ ही उन्होंने कहा था कि किसी भी आशा आंगनबाड़ी वर्कर्स और रसोईया जो है वर्कर हैं उनको जय तक फंड पेंशन ना हो, काम हो निकाला नहीं जा सकता है। जब तक आप लोगों को पेंशन नहीं सरकार देती है, अगर पैंसठ वर्ष के बाद ही आप लोगों को पेंशन सरकार अगर देने का काम करती है, वो भी राशि दस हजार रुपये की राशि होनी चाहिए। तो पैंसठ वर्ष से जितने भी कम है उन सभी को सरकार पैंसठ वर्ष तक काम को रखे, काम करने के योग्य में रखे, उनको पावर में रखे, ताकि सरकार को जो है पैंसठ साल के बाद दस हजार रुपये की जो राशि है वो उनको देने का काम करे। साथ ही आपको बता दें कि किसी भी आशा आंगनबाड़ी वर्कर्स और रसोईया वर्कर को जैतक फंड पेंशन के तहत आप लोगों को जोड़ने की बात कही गई है। साथ ही आपको बता दें कि आशा वर्कर और संगिनी को इंसेंटिव के स्थान पर नियमित मानदेय का भुगतान करने को लेकर के भी कहा गया है। जिस तरह से महिला कर्मचारियों को भी पारिश्रमिक मिल रही है, अभी आप लोगों की कोई भी मानदेय निर्धारण नहीं की गई है। निर्वाचन आयोग चाहते हैं कि आप लोगों को मानदेय से भी बढ़कर यानी कि वेतन की व्यवस्था की जाए, जिससे आप लोग जो हर साल धरना प्रदर्शन करते हैं वो आप लोगों को नहीं करना पड़े, क्योंकि साल दर साल जैसे ही महंगाई बढ़ती है तो महंगाई भत्ता के साथ साथ अन्न भत्ता और अन्न भत्ते के साथ साथ आप लोगों को बाजार दर के हिसाब से महंगाई इंक्रीमेंट जो है हर साल होते रहेगी, जिससे आप लोगों को सड़क पर उतर के धरना प्रदर्शन नहीं करना पड़ेगा। जिसको लेकर के उन्होंने साफ किया है कि महिला कर्मचारियों को अगर अठारह हजार रुपये ही अभी दिया जाता है तो उसे वेतन के रूप में तय किया जाए, अकाउंट से डीए का लाभ दिया जाए, ताकि उन्हें हर तरह की जो फैसिलिटी है वो सुनिश्चित हो पाएगी। क्योंकि महिला कर्मचारियों का ये हक है, क्योंकि जिस तरह से आप लोगों ने कोरोना के समय में अपना अहम भूमिकाएं दी, अहम योगदान दिया, उसको देश कभी नहीं भूल सकता है। और जिसके लिए जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने आप लोगों को कॉम्प्लीमेंट्स प्रेज भी दिया था कि अगर भारत देश अगर कोरोना से नियंत्रण पा सकी, यहां तक कि आपको बताना चाहते हैं कि भारत देश के महिला कर्मचारियों ने इतना हेल्प किया, इतना हेल्प किया कि ये जो देश है पहला नंबर पर आ गई थी और कोरोना से निजात पाने में सबसे प्रथम नंबर पर देश आ गई थी, जहां कम मृत्यु दर भी हुई थी। तो तमाम महिला कर्मचारियों को यही बताना चाहते हैं कि आप लोगों की जो कार्य है वो प्रशंसनीय है और प्रशंसनीय के साथ साथ तमाम वर्ग के महिला कर्मचारियों को वो तमाम फैसिलिटी देने को लेकर के सरकार की मंशा है, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जैसी कंपनी और संगठन जो बड़े बड़े संगठन है उन्होंने आप लोगों को लेकर के सरकार को ये बात जो है रिमार्क्स के रूप में कहा था। साथ ही आपको बताते चले कि कोविड नाइन्टीन के दौरान बहुत सारे महिला कर्मचारियों की मानदेय फंस गई थी, यहां तक कि आप लोगों को प्रोत्साहन करने के लिए कोई भी राशि नहीं दी गई थी, जिसके संदर्भ में कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो भी अपना सेवा दिए थे उन सभी को दस हजार रुपये तक देने का जो है प्रोत्साहन राशि काम किया जाए। साथ ही आपको बताते चले कि पैंतालीसवें छियालीसवें जो उस समय की बात है जब श्रम सम्मान की सिफारिश के अनुसार आशा आंगनबाड़ी वर्कर्स और रसोईया को मजदूर के रूप में मान्यता दो, इक्कीस हजार रुपये प्रति माह न्यूनतम वेतन, दस हजार रुपये प्रति माह पेंशन तथा ईएसआई पीएफ आदि प्रदान करने को लेकर स्कीम वर्कर की जो है वर्कर की श्रेणी में लाया जाए। मतलब आप तमाम महिला कर्मचारी जो स्कीम वर्कर हैं उन सभी को वर्करों की श्रेणी में ला करके वो तमाम आप लोगों को फैसिलिटी दी जाए जिसका आप लोग कायल ही नहीं बल्कि आप लोगों को आवश्यकता है। इसलिए मैं ऐसा कह रहा हूं क्योंकि ये सरकार की कहना अनुसार है, कथन अनुसार है, ये अपने मन से हम नहीं कह रहे हैं क्योंकि हमारे पास पत्र है और पत्र के माध्यम से आप तमाम महिला कर्मचारियों को बताने का हम काम कर रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि महिला कर्मचारियों को लेकर के जो है मौजूदा बीमा योजनाएं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, साथ ही प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बीमा योजना सभी में भुगतान सुनिश्चित करने को लेकर प्रदेश स्तर पर जो है बीमा भुगतान हेतु नोडल अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी, जिसके माध्यम से आप तमाम महिला कर्मचारियों को वो तमाम फैसिलिटी दी जाएगी जिसका आप लोग बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं। और सरकार की मंशा है, इस बात को आप लोग नोट कर लीजिए कि पीएम नरेंद्र मोदी साहब को भी इस बात की चिंता है, लेकिन आदर्श आचार संहिता में कोई भी फैसला नहीं लेने को लेकर के कहीं ना कहीं ये बात सामने आ रही है। और आपको बता दें कि कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट आप लोगों के मानदेय में होगी और आप लोगों को प्रासंगिक जो मिल रही है उसे मानदेय में कन्वर्ट करने को लेकर के भी सरकार को लगातार पत्र पर पत्र मिल रहे हैं। तमाम जानकारी जो है विभागीय स्तर से और तमाम महिला कर्मचारियों को जल्द ही फैसिलिटी मिलेगी, इसको लेकर के लगातार जो संगठन द्वारा आवाज उठाई जा रही है वो एकदम सही इंपैक्ट पर पड़ रही है।